बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Punjab Educators. Students, आज के लेक्चर में हम Data Structure और array के मुतल्लिक पढ़ेंगे। हम देखेंगे कि ये क्या है, इनकी ज़रूरत क्यों पेश आती है और इन्हें कैसे इस्तेमाल किया जाता है। इससे पहले कि हम Data Structure के बारे में पढ़ें, हम देखते हैं कि अब तक हमने डाटा को कैसे स्टोर किया है। पिछले चैप्टर्स में हमने सीखा है कि डाटा जब भी स्टोर करना हो तो वेरिएबल्स यानी मुतगय्यर में स्टोर कर, मसलन अगर हमने तीन स्टूडेंट्स का डाटा उनके नंबर स्टोर करने हैं तो हम बहुत आसानी से तीन वेरिएबल लेकर कर लेंगे। जैसा कि इस मिसाल में हमने इंटीजर टाइप के तीन वेरिएबल लिए, यानी स्टूडेंट वन, स्टूडेंट टू, स्टूडेंट थ्री, और उनमें तीनों स्टूडेंट के नंबर स्टोर कर दिए। लेकिन ये तरीकाकार उस वक्त तक ठीक है जब तक डाटा थोड़ी मिकदार में हो। अगर हमारे पास डाटा काफ़ी मिकदार में आ जाता है, मसलन सौ तालिब इल्मों के मार्क्स महफूज करने हैं, तो जो तरीकाकार हमने पढ़ रखा है उसके मुताबिक हमें सौ वेरिएबल लेना होंगे, क्योंकि सौ वेरिएबल लेना मतलब सौ लाइंस लिखना, उन्हें याद रखना, उनको प्रोसेस करना, ये एक बहुत मुश्किल और वक्त ज़ाया करने वाला अमल है। तो फिर सवाल पैदा होता है कि इस मसले को कैसे हल किया जाए। तो इस मसले को हल करने के लिए हाई लेवल लैंग्वेज हमें एक तरीकाकार देती है जिसे Data Structure। Data Structure की तारीफ हम ऐसे करते हैं कि Data Structure is a container to store collection of data items in a specific layout. यानी Data Structure एक ऐसा कंटेनर या डिब्बा है जो डाटा को एक ख़ास तरतीब के साथ महफूज करता है। c language में कई Data Structure मौजूद हैं, जैसा कि array, स्टैक, ट्री वगैरह। मगर इस चैप्टर में हम जिस Data Structure के मुतल्लिक पढ़ेंगे वो है array. ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले Data Structure में से एक है। array सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला Data Structure है। array की तारीफ हम इस तरह करते हैं कि an array is a data structure that can store multiple values of same data type, और an array is a group of variables of same data type. यानी array एक ऐसा Data Structure है जो मल्टीपल वैल्यूज यानी एक से ज़्यादा वैल्यूज जिनकी डाटा टाइप सेम हो उनको स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होता है। मिसाल के तौर पर एक इंट array इंटीजर टाइप का डाटा महफूज करेगी, एक फ्लोट array फ्लोट टाइप का डाटा महफूज करेगी। यानी हम ऐसा नहीं कर सकते कि हमारी array की डाटा टाइप इंटीजर हो और हम उसमें फ्लोट स्टोर करवा दें। array की प्रॉपर्टीज देखते हैं। हर array का एक नाम रखा जाता है। array की खासियत यह है कि array तमाम वैल्यूज को कंप्यूटर की मेमोरी में कंसेक्टिव लोकेशंस यानी ऐसी जगह पे स्टोर करती है जो आपस में जुड़ी होती हैं। इससे पहले हम जब वैल्यूज को वेरिएबल्स में महफूज करवाते थे तो वो वैल्यूज मेमोरी में कोई किसी जगह महफूज होती थी, कोई किसी जगह, सब एक साथ नहीं बनते थे मेमोरी में। array हमें यह सहूलत देती है कि ये वैल्यूज को मेमोरी में एक साथ स्टोर करती है।
एक array में मौजूद तमाम एलिमेंट्स या अरकान का नाम वही होता है जो array का होता है। array में मौजूद हर एलिमेंट्स का एक इंडेक्स नंबर होता है, जिसे सबस्क्रिप्ट भी कहते हैं। पहले एलिमेंट का इंडेक्स आमतौर पर ज़ीरो होता है, अगले का एक। इसी तरह एक के इजाफे से तमाम array के एलिमेंट्स को इंडेक्स दिया जाता है।
स्टूडेंट्स एक मिसाल के ज़रिए array को समझने की कोशिश करते हैं। हम इस मिसाल में देखते हैं कि एक array ली गई जिसका नाम रखा एज, डाटा टाइप उसकी है इंटीजर यानी इंट और उसका साइज़ है छः। तो जैसा कि हमने array की प्रॉपर्टीज़ में पढ़ा था कि हर array का एक नाम होता है, एक डाटा टाइप होती है और साइज़ होता है। तो यहाँ इस मिसाल में नाम है array का एज, डाटा टाइप है इंटीजर जिसे हम इंट से ज़ाहिर करते हैं, इंट कीवर्ड से, और साइज़ है छः। array की एक और प्रॉपर्टी जो हमने देखी, बहुत अहम प्रॉपर्टी, उसके अंदर हमने देखा था कि array के अंदर जितने भी एलिमेंट्स होते हैं वो सब मेमोरी में कंसेक्टिव लोकेशन के ऊपर महफूज होते हैं। तो ये जो छः खाने आपको नज़र आ रहे हैं ये शो कर रहे हैं कि array के ये छः एलिमेंट्स हैं ये इकट्ठे कंसेक्टिव लोकेशन के ऊपर मौजूद होंगे, यानी इकट्ठे होंगे और आपस में जुड़े होंगे। इसके बाद हमने देखा था कि जो array का नाम होता है उसके एलिमेंट्स का नाम भी वही होता है, यानी हमारी array का नाम है एज, तो array के जितने भी एलिमेंट्स हैं, चूँकि इसका साइज़ छः है तो इसमें छः एलिमेंट होंगे, तो उन छः के छः का नाम भी एज होगा। तो उन्हें डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम एक इंडेक्स यूज़ करते हैं, यानी कि array के तमाम एलिमेंट्स को एक नंबर दिया जाता है, एक नंबर असाइन किया जाता है जिसे इंडेक्स कहा जाता है या सबस्क्रिप्ट कहा जाता है। और जो array का पहला एलिमेंट होता है उसका जो इंडेक्स होता है वो ज़ीरो से शुरू होता है, उसको हम ज़ीरो इंडेक्स देते हैं। उससे अगले एलिमेंट को वन देते हैं, यानी एक के इजाफे के साथ उसको, उससे अगले को फिर एक के इजाफे के साथ, और यूं ही ये सिलसिला चलता जाता है।
अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ array. array को दो इकसाम में तकसीम किया जाता है। पहला है वन डायमेंशनल array या वन डी array. ये एक रो या एक कॉलम पर मुश्तमिल होती है। वन डी array एक लिस्ट की तरह होती है, इसे लीनियर array या वेक्टर array भी कहते हैं। यानी वन डी array के जो हमने नाम देखे वो ये हैं कि हम उसे वन डायमेंशनल array भी कहते हैं, लीनियर array भी कहते हैं, वेक्टर array भी कहते हैं। दूसरी किस्म है मल्टी डायमेंशनल array, जिसमें मुख्तलिफ रोज और कॉलम होते हैं। वन डायमेंशनल array में एक रो या एक कॉलम होता था, मल्टी डायमेंशनल array में मुख्तलिफ रोज और मुख्तलिफ कॉलम हो सकते हैं। ये एक टेबल या मैट्रिक्स की तरह होती है, इसमें 2D और 3D array शामिल हैं। स्टूडेंट्स, ये था आज का लेक्चर। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।